हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है Atherosclerosis. अगर इसकी बात करें क्या होता है, तो Atherosclerosis को arteriosclerosis भी बोलते हैं। और इसमें क्या प्रॉब्लम देखने को मिलती है, Hardening of Arteries, यानी कि जो ब्लड Arteries होती है बॉडी में उनमें हार्डनिंग हो जाती है और सख्त हो जाती है Atherosclerosis की कंडीशन में। ठीक है, it is the most common disease of arteries, और ये जो कंडीशन है ये मोस्ट कॉमन कंडीशन है जो Arteries में देखने को मिलती है। तो ये फर्स्ट पॉइंट हो गया Atherosclerosis के बारे में कि Atherosclerosis एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें जो ब्लड Arteries है उनमें हार्डनिंग हो जाती है, सख्त हो जाती है वो। ठीक है, और दूसरा ये एक मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम है जो Arteries में देखने को मिलती है। नेक्स्ट पॉइंट है it occurs due to accumulation of lipids, calcium, blood components, carbohydrates and fibrous tissues. ये कंडीशन अब क्यों एराइज होती है, किस वजह से होती है? एक्यूमुलेशन होने की वजह से। ठीक है, कुछ ऐसे सबस्टेंसेस जिनके जमा होने की वजह से कंडीशन एराइज होती है। कौन-कौन से सबस्टेंसेस होते हैं? Lipids, calcium, blood components, carbohydrate and fibrous tissues. ये जो भी सबस्टेंसेस है इनके जमा होने की वजह से, ठीक है, आर्टरी के अंदर, आर्टरी के अंदर भी कहाँ जमा होते हैं? On the intimal layer of artery, यानी कि जो आर्टरी की सबसे Inner लेयर होती है, तीन लेयर होती है आर्टरी की, ठीक है, तो उसमें सबसे जो Inner लेयर होती है उसमें ये जो भी सबस्टेंसेस है ये क्या होते हैं, वहाँ पे जमा होने लग जाते हैं, एक्यूमुलेट होने लग जाते हैं। ओके, अब उस वजह से क्या रिजल्ट देखने को मिलता है, which results in narrowing और स्टीनोसिस ऑफ the lumen. अगर ये जैसे ये एक आर्टरी है, ठीक है, अब इस आर्टरी के अंदर यहाँ पे मान लो जो Inner लेयर है यहाँ पे ये सबस्टेंसेस जमा हो रहे हैं इस तरह से, तो क्या होगा कि जो अंदर की ल्यूमन है वो क्या हो जाएगी, नेरो हो जाएगी, स्टीनोसिस हो जाएगा वहाँ पे। ओके, क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये रास्ता ब्लॉक कर रहे हैं, जो भी यहाँ पे एक्यूमुलेशन या डिपोजिशन हो रहा है ये क्या कर रहे हैं, आर्टरी के अंदर का जो ओपनिंग है उसको नेरो कर रहे हैं, रास्ते को ब्लॉक कर रहे हैं। ओके, सो ये इंट्रोडक्शन हो गया Atherosclerosis के बारे में कि Atherosclerosis एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें ब्लड Arteries हार्ड हो जाती है। ओके, दूसरा क्यों हार्ड होती है, क्योंकि कुछ सबस्टेंसेस ब्लड आर्टरी की जो Inner लेयर है, इंटीमल लेयर, उसमें जमा हो जाते हैं। ठीक है, जिस वजह से क्या रिजल्ट देखने को मिलता है कि ब्लड Arteries की अंदर की जो ओपनिंग है वो नेरो हो जाती है, स्टीनोसिस हो जाता है। ओके, नेक्स्ट वन है इसके रिस्क फैक्टर्स की क्या क्या यहाँ पे प्रॉब्लम्स होती है जो Atherosclerosis कोज कर सकती है। तो फर्स्ट वन है the use of tobacco products, सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट रिस्क फैक्टर है जो टोबैको प्रोडक्ट्स है, ठीक है, लाइक और जो स्मोकिंग वगैरह है और जो अल्कोहल कंजप्शन है, इनमें क्या होता है कि इस तरह के प्रो लिक्विड मतलब इस तरह के सब्सटेंसेस पाए जाते हैं जो क्या करते हैं आर्टरीज़ की जो वाल है उनको नुकसान पहुंचाने का काम करते हैं, ठीक है। तो अगर कोई पर्सन इन प्रोडक्ट्स का यूज़ करता है तो वो मोस्ट प्रोन होता है Atherosclerosis के। ओके, नेक्स्ट वन है हाई Fat इंटेक। अगर कोई पर्सन फैटी फूड ज़्यादा खाता है, unhealthy food like junk food वगैरह, स्ट्रीट फूड जो होते हैं, ऐसे फूड ज़्यादा डाइट में लेता है, Fat इंटेक ज़्यादा करता है, तो उनमें भी Atherosclerosis होने के चांस होते हैं। नेक्स्ट वन है हाइपरटेंशन। अगर किसी पर्सन को हाइपरटेंशन कंडीशन रहती है, ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ रहता है, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि लंबे टाइम तक अगर हाइपरटेंशन रहेगा तो क्या करेगा, धीरे धीरे ब्लड वेसल्स की वाल को नुकसान पहुंचाने लग जाएगा, ठीक है, उस वजह से भी Atherosclerosis हो सकता है। नेक्स्ट वन है डायबिटीज़। जो लोगों को डायबिटीज़ की कंडीशन होती है उनमें क्या रहता है कि उनके ब्लड में ग्लूकोज का लेवल बढ़ा हुआ रहता है, और अगर ब्लड में ग्लूकोज का लेवल ज़्यादा रहेगा तो क्या करेगा, ब्लड आर्टरीज़ का जो ब्लड वेसल्स है उनकी वाल्स को नुकसान पहुंचाएगा। नेक्स्ट वन है ओबेसिटी एंड स्ट्रेस। जो पर्सन ओबेज होते हैं उनमें Fat का लेवल, लिपिड्स, Cholesterol, इनका लेवल क्या होता है, ज़्यादा होता है, जिस वजह से Atherosclerosis होने के चांस ज़्यादा होते हैं। नेक्स्ट वन है स्ट्रेस। तो जो लोग ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं तो उसका डायरेक्ट लिंक होता है हाइपरटेंशन से। क्यों? क्योंकि ज़्यादा स्ट्रेस लेने की, जब भी हम स्ट्रेस लेते हैं तो कोर्टिसोल हार्मोन रिलीज होता है, और कोर्टिसोल क्या करता है, ब्लड प्रेशर इंक्रीज करता है, ब्लड वेसल को नेरो कर देता है। ओके, सो उस वजह से भी Atherosclerosis हो सकता है अगर पर्सन ज़्यादा स्ट्रेस लेता है। नेक्स्ट वन है लैक ऑफ एक्सरसाइज। अगर कोई पर्सन बिल्कुल भी एक्सरसाइज नहीं करता है तो उस कंडीशन में भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। ओके, सो ये बात हो गई इसके रिस्क फैक्टर्स की। नेक्स्ट वन है इसके साइन एंड Symptoms। तो जो Atherosclerosis है इसके जो Symptoms या जो क्लिनिकल फीचर्स है ये डिपेंड करते हैं कि ये कौन से पार्ट को अफेक्ट कर रहा है, कौन से ऑर्गन को अफेक्ट कर रहा है। अगर ये हार्ट में प्रेजेंट है, यानी जो हार्ट की जो coronary Arteries है उनमें अगर Atherosclerosis प्रेजेंट है तो उस वजह से क्या प्रॉब्लम देखने को मिलेगी, angina and MI like problem देखने को मिलेगी। एंजाइना पेक्टोरिस क्या होता है, चेस्ट पेन। ओके, क्यों होता है कि जो है मायोकार्डियम मसल्स को प्रॉपरली ब्लड सप्लाई नहीं मिल पाती है। दूसरा जो एम आई है मायोकार्डियल इस्चीमिया, तो इस तरह की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। ओके, नेक्स्ट है ब्रेन। अगर ब्रेन में Atherosclerosis हो रहा है तो उस वजह से क्या प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है, इस्चेमिक अटैक्स एंड स्ट्रोक। ऐसे जो इस्चेमिक अटैक्स है यानी ब्लड सप्लाई कम होने की वजह से क्या होगा, ब्रेन को प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, तो इस्चेमिक अटैक्स आएंगे। दूसरा स्ट्रोक भी यहाँ पे देखने को मिल सकता है। और लास्ट वन है पेरिफेरल वेसल्स। अगर जो बॉडी के पेरिफेरल पार्ट्स है उनकी ब्लड वेसल्स अगर अफेक्ट हो रही है Atherosclerosis की वजह से तो क्या कंडीशंस देखने को मिलेगी, हाइपरटेंशन देखने को मिल सकता है। Symptoms of aneurysm of aorta. Aneurysm क्या होता है कि अगर यहाँ पे मान लो ब्लॉकेज है, ठीक है, तो क्या होगा कि यहाँ से जो ब्लड है वो आगे नहीं जा पाएगा, यहाँ पे ज़्यादा फोर्स लगेगा, तो क्या होगा कि यहाँ का जो ब्लड वेसल की वाल है ये क्या होने लग जाएगी, धीरे धीरे लूज होने लग जाएगी, ओके, वीक हो जाएगी। और वीक होने की वजह से क्या होगा, यहाँ पे एन्यूरिज्म डेवलप हो जाएगा। क्या डेवलप हो जाएगा यहाँ पे, एन्यूरिज्म, यानी जो ब्लड वेसल की जो वाल है इस तरह से लूज हो जाएगी, वीक हो जाएगी, डायलेट हो जाएगी, ओके। सो उस कंडीशन को बोलेंगे एन्यूरिज्म। नेक्स्ट वन है रीनोवेस्कुलर डिजीज, यानी कि जो किडनी की ब्लड वेसल्स या जो आर्टरीज है किडनी की, उनमें अगर प्रॉब्लम प्रेजेंट है, Atherosclerosis हो रहा है, तो उस वजह से भी मीन्स कंडीशन प्रॉब्लम कोज हो सकती है, ओके। सो ये बात हो गई इसके Symptoms की। अब बात करते हैं इसके Management की। तो जो Atherosclerosis का Management होता है इसमें क्या क्या पॉइंट इन्वॉल्व होंगे। फर्स्ट वन है मॉडिफिकेशन ऑफ रिस्क फैक्टर्स, कि जो भी रिस्क फैक्टर्स कंडीशन कोज करने के लिए सक्षम है, ठीक है, जो भी रिस्क फैक्टर्स है, लाइक अगर कोई पर्सन स्मोकिंग करता है या कोई जंक फूड ज़्यादा खाता है, फैटी डाइट ज़्यादा लेता है, तो हमको क्या करना पड़ेगा, मॉडिफाई करना पड़ेगा कि आपको जो है इन इस तरह के रिस्क जो आप चीज़ें ले रहे हैं इनको आप रोकें, ठीक है, अवॉइड करें। अगर कोई पर्सन स्मोकिंग, हैवी स्मोकिंग है, स्मोकर है, तो उसको अवॉइड करना है, ठीक है, तो मॉडिफिकेशन करना है रिस्क फैक्टर्स का। नेक्स्ट वन है एक controlled exercise program to improve circulation. Person को बताना है कि आपको रेगुलर एक्सरसाइज करनी है, पर कंट्रोल में करनी है, ज़्यादा हेवी एक्सरसाइज नहीं करनी है, पर रेगुलर एक्सरसाइज करनी है, जिससे क्या होगा, सर्कुलेशन इम्प्रूव होगा, ओके। और नेक्स्ट वन है इसके बाद मेडिकेशंस। यहाँ पे मेडिकेशंस भी देनी पड़ेगी Atherosclerosis को ख़त्म करने के लिए। और कौन कौन सी मेडिकेशंस होगी, like beta blockers and calcium channel blockers, ये ड्रग्स दी जाती है हाइपरटेंशन को रिलीव करने के लिए। नेक्स्ट वन है थ्रोम्बोलाइटिक्स। थ्रोम्बोलाइटिक ड्रग्स क्या करती है कि जो पहले से क्लोट बने हुए हैं, थ्रोम्बस बने हुए हैं, उनको तोड़ने का काम करती है, जो बने हुए हैं पहले से बन चुके हैं, ओके। नेक्स्ट वन है एंटीकोगुलेंट्स। ये क्या करती है कि आगे अगर कोई क्लोट बनने वाला है तो उसको बनने से रोकती है। थ्रोम्बोलाइटिक्स तो पहले जो क्लोट बन चुके हैं उनको तोड़ती है, और एंटीकोगुलेंट आगे जो क्लोट बनने वाले हैं उनको बनने से रोकती है, ओके। ये दोनों इनमें ये डिफरेंस है।
नेक्स्ट वन है एंटी प्लेटलेट्स। ये ड्रग्स क्या करती है, जब प्लेटलेट्स के एग्रीगेशन को ये रोकती है। अगर प्लेटलेट एग्रीगेट नहीं होगी तो वहाँ क्लोट का फॉर्मेशन नहीं होगा। ओके, सो ये ड्रग्स की बात हो गई। अब नेक्स्ट वन है इसके बाद सर्जरी, कि कौन कौन सी यहाँ पे सर्जरी अपन प्रोवाइड कर सकते हैं अगर Atherosclerosis ज़्यादा मात्रा में या प्रेजेंट है, ज़्यादा अमाउंट में है। तो यहाँ पे फर्स्ट सर्जरी है पीटीसीए यानी परक्यूटेनियस ट्रांसल्यूमिनल कोरोनरी एंजियोप्लास्टी। ये जो सर्जरीज है ये मैंने आपको प्रीवियसली भी बहुत बार बताई है प्रीवियस टॉपिक्स में, तो अगर आपको डिटेल में पढ़ना है तो आप पहले की जो वीडियोज़ है हार्ट डिजीजेस की वो आप देख सकते हैं। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे है सर्जरी स्टेंट। यहाँ पे जो स्टेंट होता है, स्टेंट का क्या करते हैं कि जो ये आर्टरी यहाँ ब्लॉक है, यहाँ पे एक स्टेंट डाला जाता है, ठीक है। और ये स्टेंट क्या करता है, ये जो यहाँ पे सबस्टेंस जमा है इनको ये दबा देता है, पुश कर देता है, ठीक है, जिस वजह से ये ब्लॉक आर्टरी ओपन हो जाती है और ये स्टेंट परमानेंट रहता है। नेक्स्ट वन है कोरोनरी आर्टरी बाईपास ग्राफी। ये क्या है कि जो कोरोनरी आर्टरी जहाँ पे ब्लॉक आर्टरी लाई, ये यहाँ से ब्लॉक है तो इसको यहाँ से बाईपास कर दिया जाता है। ओके, कनेक्शन डायरेक्ट कर दिया जाता है तो ये पार्ट बाईपास हो जाता है, ठीक है। तो ये बात हो गई इसके सर्जरीज की। अब इसके बाद बात करते हैं इसके नर्सिंग मैनेजमेंट की। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट है the main goal of treatment is to prevent growth of condition and promote oxygen supply to following organ. अब यहाँ पे जो Atherosclerosis का मैनेजमेंट कर रहे हैं उसका सबसे मेन गोल क्या होगा, पहला तो होगा कि जो कंडीशन ग्रोथ हो रही है, Atherosclerosis कंडीशन जो डेवलप हो रही है उसको रोकना। ओके, दूसरा ऑक्सीजन सप्लाई को प्रमोट करना, ठीक है, जो ब्लॉकेज की वजह से ऑक्सीजन आगे नहीं पहुंच पा रही है तो उसको प्रमोट करना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन मिले, ठीक है। तो ये मेन गोल है इसके ट्रीटमेंट का। सेकंड वन है provide a calm calm environment to patient, यानी पेशेंट को ऐसा एनवायरनमेंट प्रोवाइड कराना है जिसमें वो शांति रह सके, शांत रह सके, ठीक है। नेक्स्ट वन है encourage for proper rest, person को प्रॉपर रेस्ट के लिए भी एनकरेज करना है। नेक्स्ट वन है encourage for regular exercise but advice to avoid heavy exercise. Person को एंकरेज करना है कि आप रोज़ रेगुलर एक्सरसाइज करें बट आपको इतनी भी नहीं करनी है हैवी एक्सरसाइज, रोकनी है, ज़्यादा हैवी हैवी भी हमको एक्सरसाइज नहीं करनी है। नेक्स्ट वन है promote fluid intake as per daily need. जो फ्लूइड इंटेक है उसको भी मेंटेन करके रखना है ताकि बॉडी को प्रॉपर फ्लूइड मिलता रहे। नेक्स्ट वन है advice to take medications at time. Person को, जो पेशेंट है उसको एडवाइस देनी कि आपको जो भी मेडिकेशंस प्रिस्क्राइब की गई है उनको आपको समय पे लेना है। नेक्स्ट वन है advice to take healthy diet and to avoid unhealthy diet like junk food. Person को एडवाइस देनी है कि आपको डाइट जो है अब हेल्दी लेनी है, ऐसी कोई भी डाइट नहीं लेनी है जिसमें जो लिपिड्स वगैरह, फैट वगैरह इनकी मात्रा ज़्यादा हो।
नेक्स्ट वन है advice to avoid alcohol, tobacco etcetera. जो अल्कोहल वगैरह है, टोबैको, स्मोकिंग है, इस तरह के जो प्रोडक्ट्स हैं इनको अवॉइड करना है। नेक्स्ट वन है advice for Fowler position to promote respiration. Person को ये कहना है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करने का फाउलर पोजीशन में बैठें, जिससे क्या होगा कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा ब्रीथिंग या रेस्पिरेशन ईजीली आएगी और ऑक्सीजन भी ईजीली मिलती रहेगी। ओके, और लास्ट वन है यहाँ पे advice to change lifestyle and to avoid stressful situation. अब यहाँ पे पर्सन को अपनी लाइफस्टाइल चेंज भी करने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पे एक्सरसाइज भी करनी है, अनहेल्दी डाइट को भी अवॉइड करना है, बाकी जो स्मोकिंग वगैरह उनको भी रोकना है, तो आपको लाइफस्टाइल यहाँ पे चेंज करनी है, यानी पेशेंट को। और दूसरा जो स्ट्रेसफुल सिचुएशंस है उनको अवॉइड करना है, ऐसी कोई सिचुएशन फेस नहीं करनी है जिनमें स्ट्रेस हो। ओके, सो ये बात हो गई इसकी नर्सिंग मैनेजमेंट की। अगर आपको टॉपिक में कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ लीजिए। Thank you.